Hello everyone, welcome to Prep IAS, Prep IAS पे आप सब का स्वागत है तो I am giving you daily guidance target for 18th January और देखें I think आप लोगों का कुछ लोग बोर थे आपको थोड़ा सा अपना एफर्ट जो है इंक्रीज करते रहना पड़ेगा तो आज की जो टार्गेट से उसको देने से पहले there are three courses that we have launched one is test series, one is mentorship program and one is test series plus mentorship program ठीक है इनकी details अगर आपको जाननी हो तो इनके launch video है description में और अगर purchase करना हो तो fee की details यह हैं कि सिर्फ test series लेंगे त तो 4720 की and test series plus mentorship लोगे अगर prelims 2022 के लिए तो यह आपको पड़ेगा 9440 के लिए ठीक है and यह जो courses है इनका purchase link जो है आपको हमारे description box में मिल जाएगा ठीक है now moving on जो subject हम cover कर रहे है modern history right and expected time of completion is 20 days ठीक है तो देखे इसमें जो है हम में तीन घंटे I would say अब थोड़ा ज्यादा चार घंटे के राउंड four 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 and a half hour के राउंड आपको देना चाहिए and तीन चेप्टर आज मैं आपको फिर से तीन चेप्टर दे रहा हूं 15 17 and 16 now again आप लोग सोचो कि these are lot of pages right इतना सारा कैसे पड़ेंग तो हो सकता है आपको ज्यादा टाइम इधर देना पड़े हो सकता है कुछ दूसरा कुछ टार्गेट छूट जाए आपका कोई बात ही बट कोशिश करें यहां पर आप maximum time दे और अगेन अगर आपको ज्यादा ही understanding में issue आ रहा है कुछ चीश पढ़ रहा है कुछ चीश पर पर देख लिजे यह 1.5x पर देख लिजे और ज्यादा नहीं है एक गंटे से कम के वीडियो है तो बड़ी ही crisp और concise way में आपके ideas cover हो जाएंगे फिर आप चाहे तो जो है यह chapters read कर सकते तो यह तो एक suggestion था आपके लिए और इसके रावा next target आपका current affairs है तो उसमें DNA देखना ह और अगेन यहां हम जो है science and technology कर रहे है science technology में आपको यह दो चैप्टर कहा था ठीक है and I am hoping कि आज आप जो है यह 7.3 और आपका 7.4 राइट ना हो सकते है 7.4 पूरा ना कवर कर पाएं तो आज और कर के लिए आपके यह दो targets है and for revision हमने last time जो है June और July का cover किया था ठीक है अब आपको अगस्ट और September का quality section जो है पूरा कवर करना ठीक है तो quickly हम जो है जितना सारा quality section अपना cover करेंगे नॉंबर तक का नॉंबर 21 तक का ठीक है तो एक बार पूरा नॉंबर नी October 21 तक का ठीक है और उसके बाद जो है अब हम इसके बाद revision में जो है अपना economics शुरू कर देंगे we'll start with economics in this revision okay so these are your targets for the day and जो भी आपका progress हो do mention it in the comments क्योंकि this is something जो आपका commitment बिल्ड करेगा प्लस हमें idea देगा कि आप कितने अच्छी से टार्गेट से perform कर पाए कहां पर आपको help की जरूरत है तो this is it for today's target see you again tomorrow